पेंडेमिक के बाद कहीं ना कहीं ट्रेड एनालिस्ट हो, एग्जीबिटर्स हो, उन्होंने फिल्मों की तरफ से ऐसे मतलब उम्मीदें छोड़ दी थी कि कुछ होने वाला है। 2022 बॉलीवुड के लिए कुछ खास अच्छा नहीं गया दोस्तों, लेकिन अब बात करें तो Pathaan सबके चेहरे पर स्माइल लेकर आया है और बहुत बड़ी बड़ी उम्मीदें लगी हैं। चलिए बात करते हैं ट्रेड एनालिस्ट क्या कहते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो जाने माने trade analyst movie critic Taran Adarsh जो है Pathaan पर उनका एक इंटरव्यू आया है और उन्होंने कहा कि वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ओपनिंग डे पर 40 करोड़ से ज्यादा की ही कमाई होने वाली है। जी हाँ, क्योंकि जिस तरीके से Pathaan का क्रेज है, जिस तरीके से ShahrukhKhan की फैन फॉलोइंग है, एक्साइटेड है Shahrukh Khan की फिल्म इतने टाइम बाद देखने के लिए, और ये फिल्म सिर्फ एक फिल्म नहीं, शाहरुख खान का बॉलीवुड में कमबैक है, है ना, उनकी एक री एंट्री होने जा रही है बॉलीवुड में, क्योंकि वो काफी टाइम से एकदम गायब थे बॉलीवुड से। और यहाँ पर उन्होंने कहा है कि शायद जो है 40 तो क्या, शायद 50 करोड़ से भी ये ओपनिंग हो। और यहाँ पर सबसे बड़ी पॉसिबिलिटी ये है कि Baahubali 2 के रिकॉर्ड शायद Pathaan जो है वो तोड़ सकती है। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी उम्मीद भी है, एक बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट भी है। और देखते क्या कुछ होता है। आप सभी को क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।